यदि आपको कोई पोस्ट क्रिएट करना हो या फिर कोई पोस्टर बनाना हो या फिर अपने यूट्यूब वीडियो के लिए thumbnail बनाना हो तो सबसे बढ़िया कोई एप्लीकेशन होता है तो वो होता है pixelLab. लेकिन ये कब होता है जब आपको ये पता हो कि pixelLab का सही से यूज कैसे करते हैं, कि किस प्रकार से आप लोग pixelLab की हेल्प से एक अच्छा सा thumbnail, एक अच्छी सी पोस्ट या फिर एक अच्छा सा पोस्टर बना सके। सो गाइस, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग pixelLab की हेल्प से एक अच्छी सी पोस्ट तैयार कर सकते हैं, एक अच्छा सा thumbnail बना सकते हैं या फिर अच्छा सा एक पोस्टर बना सकते हैं। सो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। वेल, मेरा नाम है Rishabh, आप लोगों का आज के वीडियो में स्वागत है। और यदि आप इस चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि आपको इस चैनल पर इस प्रकार के वीडियो देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, आप लोगों को pixelLab का यूज कैसे करना है चलिए इस फोन में करके बताता हूँ।
pixelLab ओपन करेंगे, then आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, सिंपल इसे न्यू टेक्स्ट को यहाँ पे डिलीट कर देना है। Then उसके बाद आपको जिस भी बैकग्राउंड पे, जिस भी इमेज पे अपना thumbnail बनाना है, जिस भी बैकग्राउंड पे, जिस भी इमेज पे आपको अपना पोस्ट क्रिएट करना है, आपको उस वाले को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। Then उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री डॉट पे टच करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पे यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पे टच करना होगा। तो इससे क्या होगा कि आपका ये जो एप्लीकेशन है आपको गैलरी में रिडायरेक्ट कर देगा और वहाँ से आप जिस भी इमेज पे, जिस भी बैकग्राउंड पे आप अपनी पोस्ट thumbnail क्रिएट करना चाहते हैं उस वाली को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे एक पोस्ट मतलब कि एक thumbnail बना रहा हूँ, तो यहाँ पे एक इमेज को सिलेक्ट कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इस वाली इमेज को सिलेक्ट। Then आपको यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे most one of the most important बात आपको यहाँ पे ये याद रखना है कि आपको जिस भी मतलब कि आप पोस्ट बना रहे हैं या फिर आप thumbnail बना रहे हैं तो आपको यहाँ पे साइज का सबसे बड़ा ध्यान रखना है। यदि आप thumbnail बना रहे हैं तो आपको यहाँ पे सिक्सटीन रेशियो नाइन का साइज रखना है। यदि आप पोस्ट बना रहे हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम के लिए हो चाहे वो यूट्यूब पोस्ट हो, आपको किसी भी पोस्ट के लिए वन रेशियो वन या फिर आप जितना मतलब कि स्क्वायर साइज में उसको रखना होता है। तो यदि आप पोस्ट बना रहे हैं तो वन रेशियो वन रख देंगे। यदि हम thumbnail बना रहे हैं यूट्यूब के लिए तो आपको सिक्सटीन रेशियो नाइन को नाइन का साइज आपको चूज़ कर लेना है। Then मैं यहाँ पे सिक्सटीन रेशियो नाइन का साइज ले लिया है। अब मुझे क्या करना होगा, इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सो फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे इमेज आ जाएगी, आप जिस वाली भी इमेज को जिस भी साइज में सिलेक्ट करेंगे। Then आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यदि न्यू टेक्स्ट डालना है, यहाँ पे न्यू इमेज डालना है इसी इमेज के ऊपर, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको प्लस वाले सिंबल पे टच करना होगा। Then आपके सामने यहाँ पे ऑप्शंस आ जाते हैं, कुछ कुछ फंक्शंस आ जाते हैं, text, current date, sticker, shapes, from gallery, draw. तो आपको यहाँ पे यदि टेक्स्ट डालना है तो आप यहाँ पे टेक्स्ट पे टच करेंगे। यदि आप इस वाली इमेज पे किसी दूसरी इमेज को या फिर कुछ स्टिकर को यहाँ पे डालना चाहते हैं तो आप फ्रॉम गैलरी पे टच करेंगे या फिर आप स्टिकर पे टच करेंगे। अभी मुझे यहाँ पे टेक्स्ट डालना है तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट डाल देता हूँ। तो चलिए इस प्रकार से आ जाता है आपके सामने। यहाँ पे न्यू टेक्स्ट पे आपको डबल टच करना होगा। Then आपके सामने ये आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, सबसे पहले तो देख लेता हूँ सिर्फ दो मिनट में। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले हिंदी कर लेता हूँ इसको। सो गाइस, आप लोग यहाँ पे जो भी टेक्स्ट डालना चाहे यहाँ पे लिख सकते हैं। Then आपको यहाँ पे ओके करना होगा।
सो फ्रेंड्स, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यदि चाहे तो आप यहाँ पे टेक्स्ट को, चलिए मैं बता देता हूँ कि आपको यहाँ पे टेक्स्ट के साथ आप क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या आपको इस एप्लीकेशन में फंक्शंस मिल जाते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, इस टेक्स्ट को हमको इफेक्ट डालना है या फिर कलर चेंज करना है या फिर बैकग्राउंड लगाना है या फिर इसे स्ट्रोक डालना है, जो भी करना है यहाँ पे आपको इस वाले को एक बार टच करना होगा न्यू टेक्स्ट पे। देन आपको यहाँ पे मतलब कि जो हमने टेक्स्ट लिखा इस पर एक बार टच करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे ए पे टच करना है। सो फ्रेंड्स, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे फंक्शंस की मिल जाती है, जैसे कि एडिट हो गया, डिलीट हो गया, कॉपी हो गया, टू फ्रंट हो गया, टू बैक हो गया, पोजीशन हो गया, रिलेटिव पोजीशन हो गया, साइज हो गया, पेडिंग हो गया। तो आपको मैं सबसे पहले बता दूं कि यदि आप एडिट करना चाहते हैं तो एडिट पे टच करेंगे, यदि डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट पे टच करेंगे, यदि आप कॉपी करना चाहते हैं तो आप कॉपी करेंगे, और यदि फ्रंट टू बैक ये इसीलिए होता है यदि आप यहाँ पे मान लो किसी दूसरी इमेज को भी यहाँ पे इसी इमेज के ऊपर अटैच करते हैं और आप यदि जो आपने दूसरी इमेज लिया है उस पर यदि आप टेक्स्ट डालना चाहते हैं तो आप टू फ्रंट पे करेंगे, यदि आप बैक वाली मतलब कि जो ओरिजिनल इमेज इस पर डालना चाहते हैं तो आप टू बैक कर देंगे। आप यदि इमेज डालेंगे तो आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। जब आप इसका यूज़ करेंगे एक दो बार यदि आप यूज़ कर लेते हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। देन आपके सामने यहाँ पे पोजीशंस का ऑप्शन मिलता है। यदि आपको टच में यहाँ पे साइज फिक्स करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, मूव करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, तो आप यहाँ पे पोजीशंस वाली बटन का बटन की हेल्प ले सकते हैं। यदि आप राइट लेफ्ट करना चाहते हो यहाँ पे राइट लेफ्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आप यदि यहाँ पे एट पी एक्स है, यहाँ पे यदि आप ज़्यादा कर देंगे इसे तो ये थोड़ा सा ज़्यादा हट जाएगा। यहाँ पे अपने हिसाब से देख लीजिए, आप कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा हटा सकते हैं, मूवमेंट करवा सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे तो ये हो गया मूव पोजीशन वाली बात। यहाँ पे अब रिलेटिव पोजीशंस का ऑप्शन मिलता है। यदि आप चाहे तो इसे सेंटर में डाल सकते हैं, चाहे तो आप इसे बीच में डाल सकते हैं, मतलब कि वही इसे आप राइट लेफ्ट यहाँ पे फिक्स साइड में चला जाता है ये। यहाँ पे यदि आप सेंटर में डालना चाहे, ऊपर डालना चाहे, आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं, पर ज़्यादा बेटर यहाँ पे यही अच्छा लगेगा कि मैं इसे यहीं पर रखूँ। देन यहाँ पे इसे ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको साइज का भी ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप यहाँ पे साइज को बड़ा करना चाहे बड़ा कर सकते हैं, छोटा करना चाहे छोटा कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे इस प्रकार से ये थोड़ा सा परफेक्ट लग रहा है, कैसा लग रहा है आप लोग बता देना नीचे कमेंट करके। यहाँ पे ये तो हो गया साइज। अब यहाँ पे आपको साइज के सामने पेडिंग का ऑप्शन मिलता है। यदि आप यहाँ पे लेफ्ट और राइट यहाँ पे दो ऑप्शन दिए हुए हैं, यदि आप इसे लेफ्ट साइड में ऐसा करेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, चलिए मैं लेफ्ट में आपको राइट में करके दिखाता हूँ। यहाँ पे यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो ये क्या होता है कि आप यदि इसे इस साइड में मतलब कि लेफ्ट साइड में मूव करेंगे तो ये इस प्रकार से स्पेस आ जाता है, मतलब कि इसे टेक्स्ट स्पेस के लिए स्पेशली ये की होती है। बाकी आप इसका नहीं भी यूज़ करेंगे तो आप कोई दिक्कत नहीं होती, इसका मैं तो आज तक यूज़ नहीं किया। तो चलिए इसे जैसा वैसा कर देते हैं, इसे जीरो कर देते हैं, देन ओके करेंगे। यहाँ पे फिर आपके सामने ऑप्शन आता है कलर का। तो सबसे one of the most important चीज़ ये रहती है कि आप अपने पोस्ट में अपने thumbnail में किस कलर का यूज़ करते हैं, किस बैकग्राउंड का यूज़ करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हमको thumbnail ऐसा बनाना होता है, पोस्ट ऐसी क्रिएट करना होता है कि किसी को भी अट्रैक्ट कर सके। तो यहाँ पे सबसे बेटर यदि कलर कोई होता है और सबसे ज़्यादा मैं अभी तक यूज़ किया है तो वो होता है येलो और ब्लैक का कॉम्बिनेशन, बहुत ही परफेक्ट होता है और माना भी जाता है। तो यहाँ पे मैं इस वाले जो टेक्स्ट है इसको यहाँ पे ब्लैक कर दूंगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे कलर्स ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पे साथ ही में आपको ग्रेडियंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो आप लोग चूज़ कर लीजिए आपको जो भी अच्छा लगता है एस यू यहाँ पे मैं अभी तक ब्लैक ही लूँगा। यहाँ पे मैंने ब्लैक को ले लिया। उसके बाद आपको टेक्सचर का ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप इस जो टेक्स्ट है इस पर कोई इमेज को रखना चाहते हैं, मतलब कि इमेज से लिखा आएगा, तो आप लोग यहाँ पे इस वाले बटन से कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पे ओपेसिटी का ऑप्शन आता है, ओपेसिटी का, तो यहाँ देन आप यहाँ पे अपने हिसाब से ओपेसिटी को सेट कर लीजिए कि आपको क्या चाहिए। उसके बाद आप यहाँ, यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे रोटेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप लोग इस प्रकार से रोटेट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसा का वैसा रख दूंगा क्योंकि मुझे रोटेट की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे मास्क का ऑप्शन मिलता है। तो इससे क्या होता है मास्क से कि ये जो आपका जो भी टेक्स्ट है वो आप अपने हिसाब से उससे सेट कर सकते हैं कि आप उसे किस तरीके से करना चाहें। आप लोग देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से होता है, ये आप लोग इस प्रकार से देख सकते हैं, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जब आप करेंगे तो आपको सारी बात क्लियर हो जाएगी कि इससे का उपयोग कैसे करना है। बाकी आपको अभी उतना समझ में नहीं आएगा, इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि अभी मुझे इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। देन आपको यहाँ पे फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है। यदि आप इंग्लिश टेक्स्ट डालें तो आपको बहुत सारे फॉन्ट देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यदि आप हिंदी टेक्स्ट का उपयोग कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको उतने ज़्यादा फॉन्ट देखने को नहीं मिलेंगे। आप किसी पे भी टच करेंगे तो आपको उतना ज़्यादा इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। तो आप ज़्यादा बेटर होगा कि आप इंग्लिश टेक्स्ट का यूज़ करें और उसके बाद फॉन्ट चेंज करें तो मज़ा आ जाता है। तो चलिए ठीक है, उसके बाद यहाँ पे स्टाइल्स का ऑप्शन मिलता है। यदि आप बोल्ड करना चाहें तो आप बोल्ड कर सकते हैं। थोड़ा बोल्ड ठीक लग रहा है तो मैं यहाँ पे इस वाले को रख देता हूँ। यहाँ पे आप साथ ही में इस प्रकार से भी कर सकते हैं। साथ ही में आप यदि लाइन लाना चाहे तो लाइन भी ला सकते हैं। यहाँ पे कैंसिल करना चाहे तो कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पे बोल्ड कर देते हैं और यहाँ पे हम लाइन डाल देते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा इसे यहाँ पे मूव कर देते हैं इस साइड में, तो आप लोग देख रहे होंगे थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए सब करना होता है। देन आपके सामने यहाँ पे यदि चला जाता है वो फंक्शन, यहाँ पे वो जो की है वो गायब हो जाती है, तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से टेक्स्ट पे टच करेंगे। देन उसके बाद आपके सामने सारी कीज आ जाती है। ए पे टच करना होगा। यहाँ पे हम लोग आए थे स्टाइल पे। उसके बाद आपको यहाँ पे कर्व का ऑप्शन मिलता है। यदि आप चाहे तो इसे इस प्रकार से कर्व कर सकते हैं। आप अपने इमेज के, अपनी पोस्ट के हिसाब से आप देख लीजिए कि आप किस प्रकार से अपने टेक्स्ट को सेट करना चाहते हैं। तो अभी मुझे इसकी भी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ पे इसे जीरो कर देता हूँ और यहाँ पे ओके कर देता हूँ। देन आपको यहाँ पे स्पेसिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप लेटर्स में स्पेस डालना चाहे इस प्रकार से तो आप डाल सकते हैं। यदि आप वर्ड्स में भी स्पेस डालना चाहे तो डाल सकते हैं। यहाँ पे आप इसे कैंसिल कर दीजिए, अभी मुझे इसकी जरूरत नहीं है। साथ ही में आपको यहाँ पे स्ट्रोक का भी ऑप्शन मिलता है। यदि आप स्ट्रोक पे टच करेंगे देन आप यहाँ पे इनेबल कर देते हैं तो आप लोग देखेंगे कि यदि आप यहाँ पे किसी भी कलर को चूज़ करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे स्ट्रोक इनेबल हो चुका है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपको किस कलर में स्ट्रोक का उपयोग करना है। तो मुझे तो यहाँ पे अभी चलिए ठीक है, येलो थोड़ा सा ठीक लग रहा है। ये इस प्रकार से आप यहाँ पे स्ट्रोक विड्थ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इतना कर देता हूँ टू।
ये तो हो गया स्ट्रोक। देन यहाँ पे आपको फिर से एक ऑप्शन क्या मिलता है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा शेडो का। यहाँ पे इनर शेडो का भी ऑप्शन मिलता है। यदि आप शेडो पे टच करेंगे तो आपको यहाँ पे शेडो इस प्रकार से देखने को मिल जाती है। आप जैसे भी जिस भी कलर में शेडो को लगाना चाहे आप लोग लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कि शेडो कौन सी मुझे अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे चलिए ठीक है, इस वाली शेडो को लगा देते हैं ये। इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से टच करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे और भी ऑप्शन मिलते हैं इनर शेडो का। यहाँ पे इनर शेडो की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं कि इस प्रकार से आपको अंदर की साइड में भी शेडो देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप लोग इस प्रकार से देखेंगे, इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ब्लर रेडियस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आप ऑफ सेट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से ये काम करती है सारी कीज़। तो यहाँ पे मुझे भी इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। बाकी आपको यहाँ पे इम्बोस का ऑप्शन मिलता है, आप इसे इनेबल करेंगे तो आप लोग यहाँ पे अपने हिसाब से देख लीजिए, यहाँ पे जो इफेक्ट आ रहा है आपको यदि अच्छा लगे तो आप लगाइए या फिर आप इसे रहने दीजिए। यहाँ पे मुझे डिसेबल कर देता हूँ। देन आपको यहाँ पे थ्री डी रोटेट का ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ पे जैसे थ्री डी रोटेट पे टच करेंगे तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये रोटेट हो जाता है। आप जितना अट्रैक्टिव बना सकते हैं बना लीजिए। तो ये इस प्रकार से हो जाता है। आप लोग यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। देन आपको यहाँ पे थ्री डी टेक्स्ट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यदि आप चाहे तो यहाँ पे ऐसा इस प्रकार से थ्री डी लगा सकते हैं, थ्री डी टेक्स्ट बना सकते हैं। इस प्रकार से देख सकते हैं किस प्रकार से ये थ्री डी टेक्स्ट क्रिएट हो जाता है, मतलब कि कन्वर्ट हो जाता है। आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिए। मुझे तो बिल्कुल भी यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं लग रही है, तो मैं यहाँ पे इसे सॉरी इसे फिर से जाएंगे थ्री डी टेक्स्ट में, उसे डिसेबल कर देंगे। देन आपको यहाँ पे थ्री डी शेडो का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि ये जो टेक्स्ट है, इसकी जो शेडो है, इसकी जो परछाई है, आपको नीचे लाइन देखने को मिल रही होगी, ये आपको यहाँ पे आ जाती है। तो आप यदि चाहे तो इसे रख सकते हैं, चाहे तो नहीं रख सकते, मतलब कि एस यू वाली बात है। उसके बाद आपको रिफ्लेक्शन का ऑप्शन देखने को मिलता है। यदि आप रिफ्लेक्शन ऑन करते हैं तो आप देखेंगे कि उसकी जो शेडो है, उसकी जो रिफ्लेक्स, मतलब कि वो रिफ्लेक्ट करेगा सीधा नीचे की साइड में, जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे। तो मुझे यहाँ पे इसकी भी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे इस प्रकार से न्यू टेक्स्ट डाल सकते हैं। और साथ ही में आपको यहाँ पे एक और की देखने को मिल जाती है बैकग्राउंड की, शायद मैंने आपको नहीं बताया है। यहाँ पे आप बैकग्राउंड पे टच करेंगे तो आपको यहाँ पे बैकग्राउंड की देखने को मिलेगी। जैसे आप इनेबल करेंगे देन आपके सामने सारे कलर्स ऑप्शन आ जाते हैं कि आप किस बैकग्राउंड में किस टेक्स्ट को डालना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपको कौन सा बैकग्राउंड चाहिए। साथ ही में आप यहाँ पे इसे इस प्रकार से कर सकते हैं, राइट पेडिंग कर सकते हैं, जितना बढ़ाना चाहे बढ़ा दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे टॉप बॉटम सब सब तरफ आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको लास्ट में एक रेडियस का ऑप्शन मिलता है, देखिए देख सकते हैं आप लोग यहाँ कर्व हो जाता है थोड़ा सा। तो मुझे यहाँ पे इसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग इस प्रकार से कर सकते हैं। ये तो हो गया सिर्फ दो मिनट में। यहाँ पे मुझे शेडो अच्छी नहीं लग रही थी, यहाँ पे शेडो को सबसे पहले तो मैं हटा देता हूँ। तो गाइस यहाँ तक ये कंप्लीट हो चुका है। अब हमको क्या करना होगा, यहाँ पे अब डाल देते हैं हम कि pixelLab का यूज़ करना सीखे। यहाँ पे टेक्स्ट डाल देते हैं तो जिससे कि आसानी होगी लोगों को वीडियो तक पहुँचने में। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ pixelLab का use kaise kare, ये हिंदी में आ रहा है, इसे इंग्लिश में पहले कन्वर्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके करेंगे। देन आपको यहाँ पे जिस भी जगह पे आपको यहाँ सेट करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे सेट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ क्या करना होगा, इसे यहाँ पे फिर से येलो और ब्लैक के सॉरी येलो और ब्लैक के कॉम्बिनेशन में ला देते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे स्टाइल चेंज कर देंगे, यहाँ बोल्ड कर देंगे, यहाँ पे कलर हम डाल देंगे ब्लैक वाला। यदि आप दो चार दस बार कर देंगे तो आपको कर जाएंगे तो आपको बहुत ही ईजी होगा ये सब यूज़ करना। यहाँ पे मैं इसे कर देता हूँ येलो, आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा परफेक्ट, मतलब कि ये दूर से ही दिख जाता है। तो यहाँ पे मैं लेफ्ट पेडिंग को भी कर देता हूँ, राइट पेडिंग को भी कर देता हूँ, टॉप ठीक है, और साथ ही मैं यहाँ पे बॉटम पेडिंग को भी कर देता हूँ। और आपको यहाँ पे one of the most important बात ये याद रखना है कि आप जब भी यहाँ पे नीचे की साइड में टेक्स्ट डालें तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर की थोड़ा सा ऊपर साइड में ही डालना है, क्योंकि आप लोग देखेंगे कि YouTube वीडियो में आपको यदि किसी भी वीडियो के thumbnail में नीचे की साइड में टेक्स्ट लिखा है तो आप देखेंगे कि जो YouTube वीडियो की जो प्ले वाली रेड लाइन होती है वो टेक्स्ट को वो काट देती है। तो आप क्या करें कि जो भी आप टेक्स्ट नीचे की साइड में लगाना चाहे उसे थोड़ा सा ऊपर ही रखिए, कम से कम इतना। तो ये इस प्रकार से इसे कर दीजिए। देन आपको देख लेना है कि ये सेंटर में है कि और सेंटर कहाँ से आएगा, रिलेटिव पोजीशन से आप लोग यहाँ पे सेंटर में डाल देंगे। देन इस प्रकार से कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे साथ ही में आप यहाँ पे इसे इस साइड में भी कर सकते हैं, और यदि आप चाहे तो यहाँ पे इसे रेडियस ऑन करके, मतलब कि आप बैकग्राउंड में जाएंगे, देन उसके बाद आप यहाँ पे लास्ट वाला ऑप्शन था रेडियस का, यहाँ पे सबसे पहले हम इसे राइट को कम कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे रेडियस का ऑप्शन मिलता है। इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे एक टेक्स्ट को इस प्रकार से भी कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जो लास्ट में आपको कर्व मिल रहा है, आप लोग इस प्रकार से कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे और पास में कर देते हैं, ये इस प्रकार से भी आप लोग कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद यहाँ पे हमने इतना तो अभी तक कर चुका है, आप लोग इतना सीख भी चुके हैं। आप लोग इस प्रकार से बहुत ही आसानी से pixelLab का यूज़ कर सकते हैं। अब यदि आपके पास कोई प्लेन बैकग्राउंड वाला इमेज है, आप उस पर पोस्ट क्रिएट कर रहे हैं, अब यदि आप चाहे तो उस वाले इमेज में अपनी पिक्चर, अपनी फ़ोटो लगाना है, तो आप क्या करेंगे कि आप जाएंगे पिक्सार्ट में, वहाँ से अपनी इमेज का, अपनी पिक का कटआउट निकाल लेंगे। जिस भी फेस को आप वहाँ पे लगाना चाहते हैं उसका कटआउट निकाल लेंगे और यहाँ पे एड इमेज पे जाएंगे, सॉरी यहाँ एड करेंगे, यहाँ फॉर्म गैलरी पे जाएंगे। उसके बाद आप जिस भी इमेज का कटआउट निकाले यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इमेज आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि आपको किस साइड में किस वाले कटआउट को यहाँ पे सेट करना है। अब यहाँ पे जैसे ही इस वाले ऐप का काम कंप्लीट हो जाता है और यहाँ पे मैं साथ ही में डाल देता हूँ एक फटाफट से कि सो गाइस आपको यहाँ पे जितने भी टेक्स्ट डालना है यहाँ पे आप प्लस पे टच करते जाएंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे जितने भी टेक्स्ट डालना है यहाँ पे ऐड करते जाएंगे। सो यहाँ पे मेरा कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे दो को कर देते हैं, यहाँ पे नंबर में डाल देता हूँ मैं। गाइस यहाँ पे मेरा thumbnail बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे क्या क्या एक्स्ट्रा फंक्शन एडिशनल देखने को मिल जाते हैं। यदि आप एक ही साइड में जो ये जो आपको दिख रहा है इस पर टच करेंगे तो आपको यहाँ पे स्टिकर्स का ऑप्शन मिल जाता है, इंपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, ड्रा का ऑप्शन मिल जाता है, शेप्स का ऑप्शन मिल जाता है, साथ में एरो का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप एरो भी डाल सकते हैं इस प्रकार से। आपको यदि लग रहा है कि आपको नीड है आपके thumbnail में, पोस्ट में, तो आप लोग डाल सकते हैं। बाकी मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आप यदि किसी भी टेक्स्ट को, किसी भी इमेज को यहाँ पे डिलीट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे डिलीट का भी ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पे साइड में एक एडिशनल बटन देखने को मिलता है। आप लोग यहाँ पे transparent image size, crop image, from gallery, from camera का ऑप्शन मिल जाता है। आप लोग देख सकते हैं, इन सब का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे साथ ही में आपको एक एक्स्ट्रा इफेक्ट देखने को मिलता है, विजनेटी का ऑप्शन मिलता है। आप लोग देख सकते हैं। इस प्रकार से आप, आप लोग पोस्ट पे, thumbnail पे अपने हिसाब से देख सकते हैं, कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नॉइज़ का ऑप्शन मिलता है, आप लोग इस प्रकार से भी लगा सकते हैं। देन आपको यहाँ पे स्ट्रिप्स का ऑप्शन मिलता है, इस प्रकार से भी कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पे ब्राइटनेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे मेरे thumbnail में थोड़ा सा ब्राइटनेस कम लग ही रहा है, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा देते हैं। सो गाइस इस प्रकार से एक परफेक्ट thumbnail बना लीजिए। कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं। मुझे अभी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आपके टी शर्ट बैकग्राउंड पूरा thumbnail ही चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, तो इसे कैंसिल कर देंगे। सो गाइस आप लोग इस प्रकार से इन सभी फंक्शंस बटनों का उपयोग करके ये सब कर सकते हैं। देन आपको यहाँ पे जो ऊपर साइड में ये जो बटन देखने को मिल रहा है, इससे क्या होगा कि आप जितने भी लेयर, मतलब कि जितने भी टेक्स्ट लगाएं, जितने भी इमेज लगाएं, आप लोग यहाँ पे उसे मैनेज कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं और यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे वन टू थ्री यहाँ पे टेक्स्ट यूज़ किया है, तो यहाँ पे वन टू थ्री लाइन से आ चुका है। यहाँ पे मैं एडिट कर सकता हूँ, लॉक कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे फिर से इसे टच करेंगे तो ये हट जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ये ऑप्शन मिलता है, इस प्रकार से आप लोग लगा सकते हैं। इसे ज़रूरत नहीं है मुझे। यहाँ पे आप जूम कर सकते हैं अपने हिसाब से। और साथ ही में आपको यहाँ पे यदि बैक बटन देखने को मिलता है, यदि आपने किसी टेक्स्ट को डाला, अब यदि आपको उसे डिलीट करना है या फिर आपने कहीं ज़्यादा मूवमेंट कर दिया और आपको फिर से पुरानी जगह पे लाना तो एक बार बैक करेंगे तो वो वापस से आ जाएगा उस जगह पे। देन आपको यहाँ पे ये जो सेव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, शेयर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, सिंपली इसे थ्री डॉट पे टच करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना होगा, एक्सपोर्ट इमेज पे टच करना होगा।
यहाँ पे उसके बाद सेव टू गैलरी पे टच करना होगा। अब यदि आप चाहते हैं कि आपका thumbnail और भी अट्रैक्टिव बने तो आप थोड़ी सी पिक्सार्ट की हेल्प ले सकते हैं, उससे उसमें कुछ एडिशनल फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यदि आप pixelLab और पिक्सार्ट का दोनों का यूज़ करते हैं तो बहुत ही अट्रैक्टिव thumbnail बन जाता है। तो मैं यहाँ पे pixelLab से इतना कर चुका हूँ और ये जो मेरा thumbnail है वो क्रिएट भी हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं, इस प्रकार से आप लोग सेव कर सकते हैं और आप लोग इस प्रकार से बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईजी होता है। दो चार दस बार आप बनाएंगे pixelLab से किसी भी thumbnail को, किसी भी पोस्ट को, तो आप लोग pixelLab का बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी जल्दी उपयोग करना सीख जाएंगे सिर्फ दो मिनट में।
सो गाइस आप लोग इस प्रकार से pixelLab की हेल्प से एक अच्छी सी पोस्ट, एक अच्छा सा पोस्टर या फिर एक अच्छा सा thumbnail बना सकते हैं। वेल ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और दोस्तों का शेयर कर देना। यदि आप इस चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।